देश का जो माहौल है और नई पीढ़ी की देश के मुद्दों को लेकर जो अनभिज्ञता है, उसमें the Kerala story film देखने के बाद चर्चा का विषय तो जरूर बनेगी। ये बात अलग है कि फिल्म देखने वाला जिस तरह के रुझान वाला होगा उसी तरफ से सोचेगा। कश्मीर फाइल फिल्म में बतौर कहानी या डायरेक्शन ऐसा कुछ नहीं था कि उसे फिल्मी दुनिया की बड़ी फिल्मों में रखा जाए। अगर थी तो केवल हिम्मत, जो अब से पहले किसी फिल्मी हस्ती में नहीं होती थी कि वो कश्मीर का वो सच दिखा सके जिसके कारण कश्मीरी घाटी हिंदू विहीन हो गई। उतनी ही हिम्मत की जरूरत थी the Kerala story को बनाने में, जिसे सुदीप्तो सेन ने कर दिखाया है। लगातार चल रहे विवाद के बीच निर्देशक सुदीप्तो सेन की the Kerala story सिनेमाघरों में पहुंच चुकी है। विवादों के चलते ही मेकर्स को फिल्म के ट्रेलर में भी बदलाव करना पड़ा। यूं देखा जाए तो सत्य घटनाओं पर आधारित फिल्म बनाना फिल्मकारों को हमेशा से आकर्षित करता आया है, मगर जब मेकर्स किसी सच्ची घटना को पर्दे पर उतारता है तो उसकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है। काल्पनिक कहानियों में सिनेमेटिक लिबर्टी ली जा सकती है, मगर सच्ची घटनाओं पर आधारित फिल्मों में छोटी सी आतर्किक बात भी अखरती है और नतीजन उसका प्रभाव को कम कर देती है। फिल्म the Kerala story में युवा हिंदू लड़कियों को कथित धर्मांतरण और इस्लाम की कट्टरता के इर्द गिर्द घूमती है। फिल्म में दावा किया गया है कि ये केरल की 3 युवा लड़कियों की सच्ची कहानियों पर आधारित है। फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं अफगानिस्तान की एक जेल में फातिमा नाम की लड़की बंद है और उससे पूछताछ की जा रही है। उससे पूछा जाता है कि उसने ISIS कब और क्यों ज्वाइन किया। इसके बाद वो लड़की अपनी सारी कहानी सुनाती है। वास्तव में उस लड़की का असली नाम शालिनी था। वो एक हिंदू लड़की थी और भारत के केरल की रहने वाली थी। उस दौरान आतंकवादी संगठन ISIS Syria से लेकर अफगानिस्तान तक फैल गया था। एक दिन उनका लीडर कुछ मुस्लिम लड़कों से कहता है कि केरल में जाओ और वहां की लड़कियों को अपने प्रेम जाल में फंसाओ, उनका धर्म परिवर्तन करवाओ, उनसे शादी करो, उन्हें प्रेग्नेंट करो, फिर अफगानिस्तान लाकर उन्हें ISIS में भर्ती करवा दो, फिर उन्हें भी टेररिस्ट बना दो। इसके बाद वे मुस्लिम लड़के केरल में आ जाते हैं। उनके साथ कुछ मुस्लिम लड़कियों को भी भेजा जाता है ताकि वे हिंदू लड़कियों को तरह तरह से ब्रेन वॉश करें। फिजा नाम की एक मुस्लिम लड़की शालिनी और उसकी सहेलियों से दोस्ती कर लेती है। वे नर्सिंग में पढ़ाई कर रही थी। फिजा उनसे कहती है कि सारी दुनिया को सिर्फ अल्लाह चलाता है, लेकिन शालिनी कहती है कि वो तो भगवान शिव पर विश्वास करती है। फिजा कहती है कि शिव कोई भगवान नहीं है, वो तो अपनी पत्नी सती के मर जाने पर एक सामान्य पुरुष की तरह रो रहा था, वो भगवान कैसे हो सकता है। लेकिन शालिनी कहती है कि ये एक सिविल मात्र है। लेकिन फिजा कहती है कि मूर्ति पूजन निरर्थक होती है। इस तरह से ISIS की एजेंट फिजा हर दिन लड़कियों का ब्रेन वॉश करती रहती थी। इसके बाद वो एक चाल चलती है। वो ISIS द्वारा भेजे गए मुस्लिम लड़कों से कहती है कि शालिनी और उसकी सहेलियों के साथ छेड़खानी करे। शालिनी अपने दोस्तों के साथ मॉल में थी, तभी वहां पे वह मुस्लिम लड़के उनसे छेड़खानी करने लगते हैं। लड़कियां वहां से भागने लगती है, लेकिन लड़के भी उनका पीछा करते हैं और उनके कपड़े फाड़ देते हैं। लड़कियां किसी तरह जान बचाकर वहां से घर आ जाती। इसके बाद फिजा उनसे कहती है कि तुम इस्लाम अपनाकर मुस्लिम बन जाओ और हिजाब पहनना शुरू कर दो, क्योंकि कभी भी हिजाब पहनी हुई मुस्लिम लड़की से छेड़खानी नहीं होती है और ना ही उनका रेप होता है। ये सुनकर कुछ लड़कियां सच में अपना धर्म बदल लेती है और हिजाब पहनने लगती है, लेकिन शालिनी ऐसा नहीं करती है।
एक दिन अराफात नाम का लड़का शालिनी से मिलता है। वो उससे अपने प्यार का इजहार करता है। धीरे धीरे शालिनी भी उसके प्यार में पड़ जाती है। एक दिन अराफात कहता है, तुम धर्म बदल लो, फिर मैं तुमसे शादी कर लूंगा। पहले तो शालिनी मना करती है, लेकिन फिर अराफात कहता है कि ऐसा तुम्हें करना ही पड़ेगा, नहीं तो उसके परिवार वाले नहीं मानेंगे। इसके बाद शालिनी मजबूर होकर इस्लाम अपना लेती है और हिजाब पहनने लगती है। अराफात उसका नाम फातिमा रख देता है और उससे निकाह कर लेता है। लेकिन शालिनी के घर वाले इस शादी के खिलाफ थे। वे उससे कहते हैं कि अराफात तुमसे सच्चा प्यार नहीं करता और सिर्फ लव जिहाद की वजह से वो ऐसा कर रहा है। वो कहते हैं कि वापस घर आ जाए, लेकिन शालिनी अराफात के प्यार में पागल थी। वो उनकी एक नहीं सुनती और अराफात के साथ दूसरे घर चली जाती है। एक दिन अराफात शालिनी को अफगानिस्तान ले जाता है। वहां उसे वो बताता है कि वो उससे प्यार नहीं करता और ये फिजा की एक चाल थी, उन दोनों ने उसे अपने जाल में फंसा लिया था। ये सुनकर शालिनी हैरान रह जाती है। उसे पता चलता है कि अराफात वास्तव में ISIS का टेररिस्ट था। इसके बाद वो शालिनी को ISIS के मुखिया को सौंप देता है। उसे एक कमरे में बंद कर दिया जाता है जहां केरल से लाई गई और भी हिंदू लड़कियां थी, उन्हें भी ऐसे ही फंसाया गया था। एक दिन शालिनी को टेररिस्ट के साथ एक जगह भेजा जाता है। वहां टेररिस्ट निर्दोष लोगों पर गोली चलाकर उन्हें मार देते हैं। ये देखकर शालिनी रोने लगती है। वो देखती है कि अराफात भी ऐसा कर रहा है, लेकिन अब शालिनी बुरी तरह से फंस चुकी है। इसके बाद शालिनी को भी लोगों पर गोली चलाने के लिए कहा जाता है, लेकिन वो मना कर देती है। इसके बाद ISIS के लोग उसके साथ मारपीट करते हैं और तरह तरह की यात्रा देते हैं। मजबूर होकर शालिनी भी ISIS की टेररिस्ट बनने के लिए तैयार हो जाती है। उन सब लड़कियों को ट्रेनिंग दी जाती है और एक दिन मिलिट्री पर हमला करने के लिए भेजा जाता है। दोनों तरफ से गोलीबारी होती है, लेकिन अंत में शालिनी पकड़ी जाती है। अफगानिस्तान की मिलिट्री उसे गिरफ्तार करके जेल में डाल देती है और यहीं पर शालिनी अपनी कहानी खत्म करती है। इसके बाद फिल्म फिर से मौजूदा समय में आ जाती है। अंत में शालिनी कहती है कि कम से कम 32,000 केरल की लड़कियों को ISIS में भर्ती करा लिया गया था, इसलिए इस फिल्म की काफी निंदा भी हो गई है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये आंकड़े किसने दिए, इसलिए ये फिल्म आते ही विवादों में गिर गई। फिल्म में हिंसात्मक और बलात्कार वाले दृश्य कमजोर दिलों वालों को दहला सकते हैं। कई ऐसे संवाद भी हैं जो विभिन्न समुदाय और विचारधाराओं के लोगों की भावनाओं को चोट पहुंचा सकते हैं। फिल्म का संपादन और थोड़ा चुस्त हो सकता था। हालांकि प्रशांत मोहापात्रा की सिनेमेटोग्राफी ने केरल से लेकर अफगानिस्तान के संसार को बखूबी दिखाया है। अभिनय के मामले में अदा शर्मा ने शालिनी के रूप में जहां एक ओर अपनी मासूमियत बिखेरी है, तो दूसरी तरफ फातिमा के रूप में डर, बेबसी, आक्रोश और पीड़ा को बखूबी चित्रित किया है। फिल्म में अदा का काम सराहनीय है। सहेलियों के रूप में योगिता बहानी और सिद्धि इदादनी ने भी अपनी भूमिकाओं के साथ न्याय किया है, मगर उनके किरदारों में गहराई का अभाव नजर आता है। सपोर्टिंग कास्ट भी ठीक ठाक है। I hope आपने हमारी बताई गई the Kerala story की समरी को एंजॉय किया होगा। और यार हमेशा की तरह क्वालिटी कंटेंट बहुत ज्यादा है और सबको इसी लाइफ में सेलिब्रेट करने के लिए आप हमारे इस चैनल boxoffice plus को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। सभी हॉलीवुड और बॉलीवुड मूवीज और वेब सीरीज के इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए आप हमारे boxoffice plus के इंस्टाग्राम और फेसबुक के पेज को फॉलो कर ले। कुछ भी रैंडम देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। Thank you so much, love you, take care, bye bye.